Hello Friends, Welcome to Mechanical Tech Hindi Friends, NTPC Limited में भी vacancies आई हुई है अच्छी बात क्या है कि इन vacancies के लिए company ने gate नहीं मांगा है अक्सर जो government sector की vacancies होती है वहाँ पे companies gate मांगती है लेकिन यहाँ पे NTPC Limited ने only engineering मांगा है जो position है Friends, वो है experienced engineers का और जो total number of seats है वो है 203 जो कि इन vacancies के तुरू भरी जानी है तो अगर Friends, आपने electrical, mechanical, electronics या फिर instrumentation में engineering किया है 60% mark के साथ तो आप इन vacancies के लिए apply कर सकते हो जो ST, SC और PWBD के लिए company ने सिर्फ और सिर्फ graduation मांगा मतब सिर्फ BTEC मांगा उनके लिए 60% का criteria नहीं है criteria सिर्फ general और OBC वालों के लिए है Friends, आपने अपने डिटेल में बात करें तो electrical engineering के अगर हम लोग तो पहले बात करते हैं तो वहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि अगर आपने electrical, electrical and electronics electrical instrumentation and control, power system and high voltage power electronics, power engineering इनमें से किसी में भी electrical engineering किया तो आप apply कर सकते है mechanical वालों के लिए मैं आपको बता दूँ कि अगर आपने mechanical, production, industrial engineering, production and industrial engineering, thermal, mechanical and automation, power engineering किसी में भी mechanical engineering किया है तो आप apply कर सकते हो पर दूसरी तरफ electronics engineering की बात करें तो इसके लिए कंपनी ने electronics, electronics and telecommunication, electronics and power, power electronics, electronics and communication, electrical and electronics मांगा है और आकरी में जो instrumentation engineering कंपनी ने मांगा है उसके लिए अगर आपने electronics and instrumentation या फिर instrumentation and control में instrumentation engineering किया है तो आप इस दो जो तो तीन सीट से वहाँ पर apply कर सकते हो अगर बात करते हैं हम लोग की कंपनी ने क्या experience मांगा है तो company ने total b.tech के बाद 3 साल का experience आपसे मांगा है तो अगर आपने as a executive या फिर as a supervisory level पे अगर आपने 3 साल काम किया है तो आप in positions के लिए apply कर सकते हो जो upper age limit है वो है 30 साल वहीं दूसरी तरफ जो pay scale है वो होगा पचास हजार से लेकर एक लाग साथ हजार रुपए तक तो selection की बात करें तो आपका selection होगा आपको होगा online examination अब online examination आपको कहां पे देना है वो जब आप इनका online form भरोगे तो वहाँ पे आप अपने preference के साब से अपना cds select कर सकते हो वहाँ पे आपका online examination होगा उसके बाद आपका interview होगा जो online examination होगा वहाँ पे आपको 85% जो marks होगा वो consider किया जाएगा और 15% आपका जो interview को basis पे आपका selection होगा तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आपको online apply करना है जो इनको online apply करने का आपको जाना पड़ेगा इनकी official website पे उसका link मैं आपको इस video के निचे description में दे दूँगा इसके लाब friends आप इनका जो official advertisement है उसको Hindi और English दोनों में download कर सकते हो उसका link मैं आपको इस video के निचे description में दे दूँगा online जो registration है वो शुरू हो चुका है मैं आपको बता दूँ 6 अगस्त से शुरू हो चुका है और जो last date है वो है 26 अगस्त उससे पहले आप लोगों को online apply करना है और जो exam कब होगा उसका detail आपको NTPC Limited के website पे आगे मिल जाएगा बहुत ही अच्छी opportunity है engineers के कि आप NTPC Limited जोइन कर सकते हो बहुत ही बढ़िया कमपनी है आपका career अच्छा हो जागा career growth ही बहुत अच्छा है वहाँ पे तो सोचने के कुछ भी नहीं है गेट भी नहीं मांगा कमपनी ने आप जरूर जाए वहाँ पे online apply करे और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग का हाँ पे selection हो जाए तो friends अगर आज का ये वीडियो आप के लिए helpful रहा हो तो इसे like और share जरू कर दे वीडियो के बारे मां और चैनल के बारे पर क्या रहा है ये मुझे comment करके जरूर बता इसके लाव friends अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो please subscribe बटन में किलिक करके subscribe कर ले और bell icon को भी दबाह ले तागी आने वाले important videos के update आपको notification के तुरू मिलते रहे मिलते हैं अगले वीडियो में thanks for watching this video good bye